अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना जब कोई महला मावनी की प्लानिंग करती है तो उसे इस बात की चिंता वनी रहती है कि वो किस तरह पता लगा सके कि वो गर्वती हो गई है महलाएं इसका पता लगाने के लिए कई तरह के तरीके अपनाती हैं लेकिन महलाओं को सही जानकारी नहीं मिल पाती है आज जानने की कोशिस करेंगे सरीर के कुछ ऐसे संकेत के बारे में जो संकेत गर्वती होने के बाद होते हैं तो आईए जानते हैं विस्तार से की गर्वती होने के बाद सरीर देता है ये पास संकेत, महलाएं जरूर देखें गर्वती होने के बाद महलाओं के सरीर में कई तरह के हार्मोनिक परिवर्तन होते हैं जिसके कारण महलाओं को मितली की समस्या होने लगती है साथ ही साथ सरीर में पानी की कमी से उल्टी होने लगता है सरीर का ये संकेट गरवती होने का होता है अगर किसी महला का सरीर ऐसा संकेट देता है तो आप तुरंथ ही डॉक्टर से चेकप करवाएं गरवती होने के बाद महलाओं के सरीर में किड्नी जैवेत और सक्रिय हो जाता है जिसके कारण महलाओं को जल्दी जल्दी ट्वालेट जाने का मन करता है अगर किसी महला का सरीर अचनक से ऐसा संकेत देता है तो इसका अर्थ है कि वो महला गरवती हो गई है महलाएं इस संकेत को नजर अंदाज ना करे और तुरंथ ही किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह ले ताकि उसे मा बनने में कोई परिशानी ना हो सके बच्चे की प्लानिंग कर रहे महलाओं को अगर अचानक से सिर्दर्द की समस्या होती है तो इसका अर्थ है कि वो महला गर्वती हो गई क्योंकि गर्वती होने के बाद शरीर का ब्लड बॉल्लूम बढ़ जाता है सिर्दर्द की समस्या होने लगती है अगर किसी महला का शरीर ऐसा संकेत देता है तो आप तुरंट ही किसी डाक्टर से सला लेना चाहिए और चेक अप जरूर करवाएं ताकि इस समय बाद का पता सल सके कि आप गर्वती हैं या नहीं गर्वती होने के बाद जब महलाओं के सरीर में हार्मोनिक परिवर्तन होते हैं तब महलाओं के सरीर का तापमान बढ़ जाता है तथा उनका मन चिर्चिरा सा हो जाता है अगर किसी महला का सरीर ऐसा संकेत देता है तो इसका आर्थ है कि वो महला गर्वती हो गई इस तरह के संकेत को नजर अंदाज ना करें और तुरंत डाक्टर से सलाह लें गर्वती होने के बाद हार्मोनिक परिवर्तन से महलाओं का पाचन क्रिया कमजोर हो जाता है जिसके कारण बोजन पक्चने में परिशानी होती है और पेट में कब्ज की समस्या उत्पन होती है अगर किसी महला का सरीर अचानक से ऐसा संकेत देता है तो इसका आर्थ है कि वो महला घर्वती हो गई क्योंकि ये संकेत घर्वती होने के होते हैं गर्वती होने के बाद मैलाओं को सबसे पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए और सार रिक जाच करवानी चाहिए दोस्तो इस तरह के जानकारी पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें अनुपम काया हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स चैनल थैंक यू फ्रेंड थैंक्स पर वाचिंग जाहिंद बंदे मात्रम